Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. और आपके लिए वो बोर्ड परीक्षा 2020 के लिए कक्षा 10 के लिए बहुत ही एनसीईआरटी के हमारे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, जो कि 70 अंक का आपका प्रश्न रहेगा और ये आपको 70 नंबर छोड़ना नहीं है, बिल्कुल आपको पूरा का पूरा करके आना है। इसमें आपको बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बताएंगे, सॉल्व करके बताएंगे अपने हाथ से, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। क्योंकि बहुत सारे जो बच्चे थे कमेंट किए थे कि हमें सॉल्व पेपर चाहिए, तो उसका सब सोल्यूशन है हमारे पास और ये सब क्वेश्चन इससे बाहर कहीं से नहीं आएगा। तो इस वीडियो को एक बार शेयर जरूर करें और लाइक लाइक करिए और हमारे चैनल को subscribe जरूर करिए। चैनल को subscribe कर लेंगे तो जितने भी वीडियो की नोटिफिकेशन रहेगी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। और जितने भी विगत एग्ज़ाम है हमारे, लगातार एग्ज़ाम है, एसएसटी का है, संस्कृत का है और विज्ञान का है, तो उनके वीडियो डेली के डेली कम से कम 10 से 15 वीडियो आपको मिलेंगे, जो कि आपके लिए बेहद ही इम्पॉर्टेंट है। और ज़रूर हमारे चैनल को subscribe करके पढ़ते रहिए, ताकि आपको ये जो 70 नंबर है आपको छोड़ के ना आए। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, हमारे नए चैनल जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, जाके उसे भी subscribe कर लीजिए। उस पर भी मैं आपसे इससे रिलेटेड वीडियो लेके आ रहा हूँ, तो जाके एस के एम लेक्चर के नाम से उसको भी subscribe करिए। इसमें है हमारा क्वेश्चन, लकड़ी के एक ठोस बेलन का जो क्षेत्रफल है, लकड़ी का एक ठोस बेलन है जिसका जो क्षेत्रफल हमारा यहाँ पे है, ठोस बेलन जिसको सॉरी लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला खोद कर निकालते हैं। मतलब कि एक लकड़ी का यहाँ पे हमारा बेलन है, ये लकड़ी का बेलन है जिसके दोनों सिरे पर इधर भी और इधर भी हम खोद कर एक अर्धगोला निकाल लेते हैं, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। यहाँ पे चित्र में हमें क्या है शो किया गया है। यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है, जो इसकी बेलन की ऊंचाई दिया है वो मेरी कितना दिया है, 10 सेंटीमीटर। बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर दी है और यहाँ पे और आधार की जो त्रिज्या है 3.5 सेंटीमीटर है। आधार की जो त्रिज्या है यहाँ से यहाँ तक, इसको हम त्रिज्या बोलते हैं। इसको मान लें एच और इसको मान लें आर। त्रिज्या कितना दिया है वो 3.5 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर। तो वस्तु के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो इस वस्तु जो ये मेरा वस्तु है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है। और ये संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको कब निकालना है, जब आपका ये अर्ध गोला काट के निकाल दिया जाए। पहले तो पूरा था, अब ये जो अर्ध गोला है इसको आपको निकाल दिया गया, तब यहाँ पे बोल रहा है कि हमें हमें इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होगा। पहले हम कैसे सॉल्व करेंगे ध्यान देना है। तो यहाँ पे लिख देंगे सॉल्व में, सॉल्व में करेंगे हम, दिया है, दिया क्या क्या है, बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई कितना दिया है, एच बराबर वो दिया है दस सेंटीमीटर। और जो बेलन के आधार की त्रिज्या है, बेलन की त्रिज्या जो है वो हमारे अर्धगोले की त्रिज्या, क्योंकि ये अर्धगोला भी है ना, तो अर्धगोले की त्रिज्या क्या बराबर, क्योंकि देखिए जब आधा काटेंगे इतना बड़ा ये होगा उतना ही तो बड़ा ये होगा, तो अर्धगोले की त्रिज्या दोनों बराबर है। अर्धगोले की त्रिज्या की त्रिज्या कितना दिया है, 3.5 सेंटीमीटर हमें मिल गया, दोनों की मिल गया। अब आपको क्या करना है कि वस्तु का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है, वस्तु के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है ना, तो कैसे करेंगे देखिए, हमें क्या चाहिए, वस्तु के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको निकालना है। जब आपको संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है तो क्या क्या करेंगे, ये जो अर्धगोला है इन अर्धगोलों का क्षेत्रफल और प्लस बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, समझ आ रहा है ना। हमें सिर्फ क्षेत्रफल निकालना है, इसका आयतन नहीं निकालना है। तो जो इसका क्षेत्रफल होगा और इसका क्षेत्रफल, इन दोनों अर्धगोले का क्षेत्रफल तथा इस बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, संपूर्ण क्यों नहीं ले, क्योंकि इसको मैंने ऐड कर रखा है, मैंने सिर्फ वक्र ही लूंगा, वक्र बाहर बाहर का, और अंदर का मेरा अर्धगोला है, तो इन दोनों अर्धगोलों का क्षेत्रफल और धन इस वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो क्या हो जाएगा, दो इंटू दो अर्धगोले हैं, तो अर्ध गोले का क्षेत्रफल प्लस बेलन के बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। अब टू इंटू अर्धगोले के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, तो टू पाई आर स्क्वायर, ध्यान देना है, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, प्लस बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, two pi R H, two pi R H होता है। अब यहाँ पे क्या करना है, टू टू पाई का मान बाईस बट्टे सात रख देना है, आर की वैल्यू तीन दशमलव पाँच के पावर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा धन टू पाई का मान बाईस बट्टे सात, आर की वैल्यू तीन दशमलव पाँच इंटू एच की वैल्यू कितनी दी है, दस दी है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, जब आप पूरा आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो सॉल्व करने पे जो आपका मिल जाएगा वो आपका जो मिलेगा वो हमें मिल जाएगा, पूरा सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा आपको बाईस इंटू सत्रह यानी कि तीन सौ चौहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। और यही प्यारे दोस्तों क्या है आंसर, इसको आपको सॉल्व कर लेना है, इसको आपको क्या करना है, सॉल्व कर लेना है, और यही आपका क्या है आंसर। चलिए हम नेक्स्ट अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का, गोले को पिघलाकर हमारा क्या बनाई गई, जो त्रिज्या है गोले की उसको पिघला दिया गया और पिघलाकर हमें 3.5 सेंटीमीटर थी जो पिघला गया। 14 सेंटीमीटर गोले वाली त्रिज्या को पिघलाकर त्रिज्या तीन दशमलव पाँच तथा ऊंचाई आठ सेंटीमीटर वाले हमें शंकु बनाई गई। पहले जो गोला था उसकी अगर यहाँ पे गोला बना लें, एक मेरा गोला था जिसकी जो त्रिज्या थी यहाँ पे त्रिज्या वो थी चौदह सेंटीमीटर। कितनी थी? चौदह सेंटीमीटर। अब इसको जब हम पिघला दिए तो हमारा एक यहाँ पे शंकु बन गया। क्या बन गया हमारा? शंकु यहाँ पे बन गया। जो शंकु बना, शंकु कुछ इस इस टाइप से, सॉरी ये मिस्टेक हो गया, इसको हटा दीजिए। यहाँ से यहाँ तक जो इसकी, यहाँ से यहाँ तक पूरा व्यास है, यहाँ से यहाँ तक जो त्रिज्या मिली वो मिली थ्री पॉइंट फाइव मिली। और जो इसकी ऊंचाई मिली, ऊंचाई तीर ऊंचाई नहीं सिर्फ ऊंचाई, वो मिली आठ सेंटीमीटर मिली। तो यहाँ पे बोल रहा है तो इस प्रकार प्राप्त शंकुओं की संख्या ज्ञात कीजिए। तो हमें शंकुओं की संख्या आपको निकालनी है। तो सब सर्वप्रथम आपको क्या करना है, जो दे, दिया क्या है इसमें, गोले की त्रिज्या, गोले की त्रिज्या, गोले की त्रिज्या कितनी दी है, वो दी है चौदह सेंटीमीटर। तो गोले की त्रिज्या को मानते हैं आर वन. क्या मानते हैं? Are one. शंकु की त्रिज्या, शंकु की त्रिज्या वो आपको कितनी दी है, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। इसको मैं, मैं मान लेता हूँ are to. और शंकु की ऊंचाई, शंकु की ऊंचाई, शंकु की ऊंचाई प्यारे दोस्तों कितना दिया है, वो दिया है एट सेंटीमीटर हमें यहाँ पे गिवन है। अब आपको क्या करना है कि हमें इसका ये पूछा है यहाँ पे कि शंकुओं की संख्या निकालनी है। तो शंकुओं की संख्या निकालने क्या, जो गोला है, गोले में, गोले का जो यहाँ पे हम निकालेंगे, गोले के आयतन में, किसके, गोले के आयतन में शंकु का आयतन का कर देंगे भाग। इसका गोले के आयतन में शंकु के आयतन का कर देंगे भाग, आपका आंसर आपके पास में होगा। तो सर्वप्रथम हम क्या निकालेंगे, हमें निकालना क्या है, शंकुओं की संख्या निकालनी है। तो शंकुओं की संख्या आपको निकालनी है तो सबसे सरल है, शंकुओं की संख्या सबसे सरल, कठिन नहीं है। संख्या बराबर हमें क्या हो जाएगा, गोलों की संख्या, गोलों की, गोलों, गो, सॉरी, गोले की, गोले की, गोले की आयतन, गोले की आयतन और किसका, बटे शंकु का आयतन, शंकु का आयतन, और कुछ भी नहीं करना है। गोले का आयतन का सूत्र प्यारे दोस्तों क्या होता है, गोले का जो आयतन का सूत्र होता है वो आपका चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब गोले का होता है। और शंकु के आयतन का सूत्र प्यारे दोस्तों क्या होता है, तो शंकु के आयतन का सूत्र होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच हमारा होता है। अब देखिए यहाँ आर क्यूब है और यहाँ पे आर स्क्वायर है तो इससे इसे कैंसिल हो गया, पाई से पाई कैंसिल हो गया, तीन से तीन क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो क्या बचा, चार बट्टे यच हमारा मिल गया, चार बट्टे क्या मिल गया, यच हमारा आपको यहाँ पे मिल गया, ठीक है ना। यहाँ पे देख लेते हैं, चार बटे तीन हो गया, पहले ना कैलकुलेशन ही कर लेते हैं, कैलकुलेशन कर लो, छोड़ चक्कर काटेंगे नहीं, काटेंगे तो आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा। चार बटे तीन पाई आर क्यूब अपान कितना है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, हम मान रख देते नहीं तो आप लोग को बहुत दिक्कत हो जाएगा। चार बटे तीन पाई, सॉरी यहाँ पे ये नहीं कटेगा क्योंकि अलग अलग है, सॉरी मिस्टेक हो गया है। आर आर ये किसके लिए है, गोले का, तो गोले की त्रिज्या कितनी दी है, वो दी है आपको चौदह, तो यहाँ पे चौदह के घाते कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। पाई चार बटे तीन पाई आर क्यूब है, और यहाँ पे क्या है, एक बटे तीन पाई, यहाँ पे जो आर की वैल्यू कितनी दी है शंकु के लिए तीन दशमलव पाँच के घाते दो, और एच की वैल्यू कितनी दी है आपको, दिया है आठ। पाई से पाई कैंसिल, तीन से तीन कैंसिल, तो चार गुणते चौदह के घाते तीन, चौदह गुणते चौदह गुणते चौदह हो गया यहाँ पे अपान क्या हो जाएगा, तीन दशमलव पाँच गुणते तीन दशमलव पाँच गुणते आठ। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे प्यारे दोस्तों तो जब आपको निकल के आएगा शंकु की संख्या, वो आएगी आपको एक सौ बारह हमारे शंकु बनाए जा सकते हैं। तो शंकु की संख्या कितनी आ गई, एक सौ बारह। तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आएंगे बोर्ड में तो इसको जरूर पढ़ के जाइए। बाकी आपको लगातार वीडियो आपको मिल रहे हैं आधे आधे घंटे के अंतराल में, तो चैनल को जरूर subscribe करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद। सभी वीडियो आप प्लेलिस्ट में वॉच करिए, एक शेयर जरूर बनता है।